सब्सक्राइब के लिए बेस्ट लेंस की जहां तक बात करें इफ यार इंटु फोटोग्राफी ठीक है आप आकर फोटोग्राफी में हो तो तो अनली वननेस मैं जो आपको रिकमेंड करूगा वो है तैमराउन की 70-70 f2.8 लेस्ट एक काफी वर्साटाइल नेंस है आप यह नहीं सोच हो कि इसमें कोई एफ की इस्यूस भी आने वाली है या हाँ अधिशनल एडवांटिस एड़ गेटिंग इस अप्तिकल इमिज इस्टिपलाइजर सन अफ कोसा आपके यह सिप्सपोड दरो कैमरे में कोई भी सेजर सेफ्ट बेस्ट इमिज इस्टिपलाइजर सन मैकनिजम नहीं आपकी जो आपकी जो अपर्चर है वो कॉंस्टेंट रहती आइदर यू आपको कोई अडिस्टिपलाइजर सन नहीं चाहिए इफ यह आर सुटिंग आफ्टर 50 mm यह अच्छी कांडिट्स निकाल गया आपको दे तो देंग इस आपने एक वार इस लेंस को ने लिया तो अगर आप इन दो लो की प्राइस को देखोगे और आपके 70-70 mm of 2.8, 50,000 के प्राइस को टेच कर जाते हैं और जब यह 50,000 के राउंट फ्रेम में अगर आप आप इसके सेल के वेट करो यह तोड़ा सा आप अपने नजर बनाए रखो क्योंकि इसकी प्राइस काफी ज्याद करती है और जब यह 50,000 के राउंट फ्रेम में अगर आपको मिल रही है फिर क्यों आप फिर सिग्मा के 18-50 of 2.8 लो जहां पर आपको रेंज भी कम मिल रही है साथी साथ इसमें कोई ऑप्टिकल इमिज इस तबलाइसन जिस तरह की आईस आपको टैमरान बेस्ट लैस्ट लै यहां पर हम आपको रेकमेंट करना जाहेंगे सिगमा की 16 mm के F1.4 लैस्ट एक काफी उम्दा लैस्ट इस स्पिकली इस यू वांट टो रिडिए व्लो आप नॉर्मल डे टू-डे व्लोग्स पना रहे हो अपने इंडोर में व्लोग्स मना रहे हो रूम में व्लोग्स मना र हो इस लेकमेंड वाइल टेकिंड यूर कैमरें यूर हैंड से यानि कि आप हैंड हेल्ट ब्लॉग बना रहे हो तो यह लैस्ट जो सिगमा की 16 mm f1.4 आपको बहुत जादा यूँ ना दे नेक्स्ट व्लोगिंग लैस्ट आफ्टर सिगमा 16 mm f1.4 यह जैनल पर प्लोगिंग है थाइल रहे हैंड हैंड रहे हैंड ब्लॉग अपर आपको इस दिखाना है अपने सराओंडिंग को डिखाना है जो यह आर आम गांड जाहां पर आपको ड्रावल ही करना हैंड सम्यां 12 mm f2 लैसे रहे हैंड एक्टी वाइज देगी पंडेर्ट शिटीं को बिखाना हैंड this is more required और कही ने कही माल लो travel में आप image stabilization को introduce करना चाहते हैं आप आप software के थुरू जो भी आप software रूसे करो premiere pro film हो रहा so in that specific case यहाँ पर ट्वड़ा सा digital crop भी लगता है तो यहाँ पर काफी अच्छी तरीके से अगर आप आयस को introduce भी करना अपने फुटेज़ कंदर तो मैनेज हो जाए तो in case when you are travel vlogger maximum time of travel कर रहा हो तब मैं कहुंगा you should go with a ultra wide angle primalist like the samyang 12 mm f2 otherwise sigma की 16 mm f1.4 is the best now let's talk about the type of a youtube content like i am creating right मैं जिस तरह से एक अच्छी distance पर बैठा हो लगवक पास से साथ foot की अगर आपको ऐसी distance पर बैठके अपने vlogs बनाने हैं YouTube के content बनाने तब आपको इस इस फुटेदरो camera में कौन सी lens लगाने in that case you should go with the sigma 30 mm f1.4 काफी उंदा लेंज ठीक है और इसे आपने एक बार लगा देना है आप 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 से सामने बैठो अपने camera को और आपने content बनाना सुरू कर दो so these are the few very important lenses for the e6 photo camera so let's talk about the best lens for portrait photography अगर आपके पास e6 photo camera है and you want to have a best portrait lens then undoubtedly sigma 56 mm f1.4 यह lens आपको 85 mm equivalent focal length at the same time f1.4 aperture ideal lens for portrait photography so if you are interested in portraits then this is a must-to-have lens for a e6 photo camera अब हम बात करते हैं wildlife and sports photographers के लिए कि आपको कौन कौन सी lenses पर्चिस करनी चीए now the best lens under 1 lakh is undoubtedly sigma 100 to 400 mm lens यह लिए 80 to 90,000 के बीच में आपको पढने वाली and it's a very very good lens ठीक है अगर आप 2 lakh तक invest नहीं करने की mood रखते हो then this is a kind of a very good lens for your a6 photo camera but अगर आपका 2 lakh का budget है आपकी lens के लिए you are into wildlife and sports photography then i am going to say you wait for the 60 to 600 mm arrival in india यह already us में announce हो चुकी है दो लाख के आज पास आपको इसकी कीमत पढने वाली है दो लाख से कम ही पढ़ेगी but इसकी जो एफ इनों नहीं डाली है वो बहुत blazing fast है so what i recommend you that if you have a budget of up to 2 lakh then instead of investing in the sigma's 150 to 600 mm sports edition आप 60 to 600 mm lens के लिए वेट करो बहुत उंदा lens है recently जो अभी अनाउस हुई this was my suggestion to you i hope you like it thank you for being a part of this video video अच्छा लगा हो तो like करना नहीं बूलना नए हो तो subscribe भी कर लो for future updates live news